Hello everyone, welcome back to my channel CHO Findings. तो आज हम जानेंगे कि Jan arogya samiti की बैठक को किस प्रकार से लिखा जाता है। इससे पहले वीडियो में हमने बताया था कि Jan arogya samiti की संरचना क्या होती है, कौन-कौन से इसके मेंबर होते हैं और किस मेंबर का क्या कार्य होता है। उस वीडियो को आप ऊपर आई बटन पर जाकर चेक कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस प्रकार का रजिस्टर सभी को मिला होगा, अगर नहीं मिला है तो मिल जाएगा। जो इस पर दिशा निर्देश दिए गए हैं इस पेज पर, वो हमने पिछली वीडियो में बताया था। उसके बाद संरचना बताई थी और क्या-क्या वार्ड मेंबर्स के और जो मेंबर्स होते हैं, समिति के मेंबर्स होते हैं, उनके क्या-क्या कार्य होते हैं, वो सभी हमने बता दिया था। आज हम जानेंगे कि मीटिंग को कैसे लिखा जाता है। यहाँ पर हम चलेंगे, ये देखिए, यहाँ से आपको मीटिंग लिखना स्टार्ट करना है। इससे अगला पेज ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको इस तरह से पेज दिखाई देगा, जैसे Jan arogya samiti की मासिक बैठक का कार्यव्रत। यहाँ से आपको लिखना शुरू करना है और यहाँ पर आपको सबसे पहले माह डालना है, कौन से माह की आपने बैठक की है। उसके बाद आपको वर्ष डालना है, दिनांक डालना है और जहाँ पर आपको, आपने Jan arogya samiti की बैठक की है, जैसे आप उपकेंद्र पर कर रहे हैं तो आप यहाँ पर उपकेंद्र लिखेंगे और उपकेंद्र का नाम लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर टाइम, कितने टाइम तक आपकी मीटिंग चली वो आपको लिखना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए बैठक हेतु एजेंडा बिंदु, यहाँ पर आपको पूरे पेज पे एजेंडा लिखना है। देखिए ये चार एजेंडा इसमें सभी बैठकों में दिए गए हैं। देखिए आगे की सभी बैठक में ये चार एजेंडा बिंदु दिए गए हैं और उसके बाद के एजेंडा बिंदु आपको खुद से लिखने हैं। देखिए हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर की भौतिक उपलब्धि पर चर्चा, जो आपके हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर की पूरे महीने की रिपोर्ट है, मासिक रिपोर्ट, वो आपको इसमें फिल करनी है। जैसे आपने मई की मीटिंग की है तो आपको यहाँ पर अप्रैल की पूरे मंथ की रिपोर्ट फिल करनी है, क्योंकि मीटिंग, अ, मई के शुरुआत में की जाएगी तो आपको पिछले महीने की रिपोर्ट इसमें लिखनी है। और यहाँ पर आपको ये रिपोर्ट भी मैं लिखना बताऊंगी। सबसे पहले आप एजेंडा देखिए, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर को प्राप्त असंबद्ध धनराशि के व्यय विवरण विषयक चर्चा।
नेक्स्ट है।
जो आपके एचडब्ल्यूसी को अनटाइड फंड में पैसे मिले हुए हैं या धनराशि मिली हुई है, उसका आपको कैसे खर्च करना है उसके विषय में आपको इस पर चर्चा करनी है। पूर्व बैठक में लिए गए निर्णयों पर कार्रवाई की अद्यतन स्थिति एवं गत बैठक की कार्यवृत्ति की पुष्टि। इस एजेंडा बिंदु में आपको क्या करना है, यहाँ पर इस तरह का एजेंडा दिया गया है तो इसके बारे में भी आपको मीटिंग में बताना है। नेक्स्ट है Jan arogya samiti की स्थानीय आवश्यकताओं के अनुसार निर्धारित, निर्धारित एजेंडा बिंदु। जो Jan arogya samiti की स्थानीय आवश्यकता है, जैसे आपके एचडब्ल्यूसी पर कोई मरम्मत का कार्य कराना है या फिर आपके एचडब्ल्यूसी पर कोई साज सज्जा का सामान जैसे पर्दे वगैरह हैं या वीएचएनसी का सामान खरीदना है या फिर आपके, एच डब्ल्यू सी पर गेट रिपेयर कराना है। इस तरह की आपकी आवश्यकताएं होंगी, स्थानीय आवश्यकताएं, उनको आपको इसमें लिखना है। जैसे इस मंथ में कितनी एक्टिविटी आपकी आएंगी उसको भी आप इसमें लिख सकते हैं कि उसके विषय में भी आपको चर्चा करनी है। जैसे मई में मासिक धर्म स्वच्छता दिवस था तो उसका आयोजन आपको कैसे करना है, या फिर दस्त नियंत्रण पखवाड़ा चलेगा उसका आयोजन आपको कैसे करना है, या क्रियाकलापों पर चर्चा। देखिए मैंने कैसे लिखा हुआ है, मासिक धर्म स्वच्छता दिवस आयोजन विषयक चर्चा, उसके विषय में आपको चर्चा करनी है। दस्त नियंत्रण पखवाड़ा के विषय में क्रियाकलापों पर चर्चा, तंबाकू नियंत्रण दिवस पर विशेष health and wellness centre activity एवं जन समुदाय को जागरूक करने हेतु सुझाव दिए जाने हेतु वार्तालाप, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर दी जाने वाले बारह प्रकार की सेवाओं को बेहतर बनाने के लिए चर्चा। या फिर ये ये वाला जो पॉइंट है ये मैंने अपने स्थानीय आवश्यकताओं के अनुसार लिखा हुआ है। आपके यहाँ पर कोई भी स्थानीय आवश्यकता है, जैसे एच डब्ल्यू सी पर आपको कोई भी काम कराना है तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। जैसे एच डब्ल्यू सी पर सेवाओं को सुदृढ़ बनाने के लिए लिए गए निर्णयों को पूर्ण करने के लिए प्राप्त धनराशि को सही प्रयोग हेतु वार्तालाप, समिति के सदस्यों द्वारा दिए गए नए सुझाव जिससे एच डब्ल्यू सी सेवाओं का संचालक हो सके, संचालन हो सके। तो इस तरह से आपको एजेंडा बिंदु तय करने हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर इस पेज पर सबके साइन लेने हैं, जितने भी मेंबर उपस्थित थे आपकी मीटिंग में। यहाँ पर भी आपको दिनांक डालना है, वर्ष डालना है और मंथ डालना है। उसके बाद यहाँ पर सभी के नाम डालने हैं, उनका पद नाम डालना है, जो उनका एक्चुअल पद है वो डालना है, और विभाग संस्था लिखना है या उनके ग्राम का नाम लिख देना और हस्ताक्षर लेने हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको भौतिक रिपोर्ट भरनी है हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर की, जो मंथली रिपोर्ट होती है। जैसे ये मई में हमने मीटिंग की है तो यहाँ पर अप्रैल की रिपोर्ट आएगी। यहाँ पर आपको एच डब्ल्यू सी पर सेवा प्राप्त लाभार्थियों की संख्या लिखनी है, जैसे टोटल बच्चे कितने हैं, एक से उन्नीस साल तक कितने बच्चे हैं वो आपको यहाँ पर लिखने हैं। मतलब अप्रैल मंथ की आप ओपीडी आपने जो की है उसमें कितने बच्चे आपके पास सेवा लेने के लिए आए हैं वो आपको यहाँ पर गिनकर लिखना है। उसके बाद आपकी टोटल ओपीडी पहले यहाँ आ जाएंगी, जितनी आपकी टोटल ओपीडी है, टोटल फुटफॉल यहाँ पर आपको डालना है, वो आपको यहाँ पर डालना है।
जेंडर कितने हैं?
फिर यहाँ पर आपको बच्चों में और वयस्क में डिवाइड करके लिखना है। जैसे आपके पास बच्चे कितने आए, पुरुष कितनी थी उसमें बच्चों में और महिला कितनी थी, और पुरुष इसमें कितने थे और महिला कितनी थी वयस्क में, जो अडल्ट्स आपके पास आए हैं उसमें आपको ऐसे डिवाइड करके लिखना है।
नीचे देखिए, नियोजित सत्रों के सापेक्ष आयोजित ग्राम स्वास्थ्य एवं पोषण दिवसों का विवरण। यहाँ पर आपको मासिक लिखना और कर्मिक लिखना है। कर्मिक का मतलब जैसे मासिक आपके पाँच सत्र होने हैं और उनमें से हुए कितने हैं वो आपको लिखने हैं। यहाँ कभी कभी छह भी हो सकते हैं, जैसे I am आई चला तो यहाँ पर छह भी हो सकते हैं, सात भी हो सकते हैं। नेक्स्ट है गर्भवती महिलाओं की संख्या जिनका शीघ्र पंजीकरण एवं चार सूची, चार बार सूची के अनुसार प्रसव पूर्व देखभाल प्रदान की गई हो। आपकी जितनी एएनसी हैं और जिनकी चार बार एएनसी विजिट की गई है वो आपको टोटल करके यहाँ पर लिखनी है उस मंथ में। चिन्हित उच्च जोखिम युक्त गर्भवती महिलाओं की संख्या, जो एचआरपी महिलाएँ हैं उनकी संख्या यहाँ पर लिखनी है आपको। और एचडब्ल्यूसी पर प्रसव की संख्या, अगर एचडब्ल्यूसी पर प्रसव होता है तो यहाँ पर संख्या लिखनी है, नहीं तो यहाँ पर जीरो लिखना है। उसके बाद बच्चे 24 महीने तक, जो जीरो से दो साल तक के बच्चे हैं उन्हें कितना टीकाकरण हुआ है यहाँ पर लिखना है। उसके बाद गैर संचारी रोगों हेतु जांचे गए व्यक्ति, उच्च रक्तचाप और मधुमेह, जो आपके शुगर और बीपी के मरीज हैं उनकी कितने लोगों की आपने स्क्रीनिंग की है, कितना टारगेट है। लक्ष्य में तो आपको टारगेट लिखना है, स्क्रीनिंग में आपको जितने लोगों की आपने स्क्रीनिंग की है। उसके बाद यहाँ पर डायग्नोज जितने हुए हैं वो लिखने हैं और यहाँ पर अंडर ट्रीटमेंट जितने हैं वो यहाँ पर लिखने हैं आपको। नेक्स्ट है टेलीकंसल्टेशन के माध्यम से सेवा प्राप्त करने वाले लाभार्थियों की संख्या। यहाँ पर आपका लक्ष्य तो सौ का है और उपलब्धि इतनी है तो आपको इस तरह से लिखना है। उसके बाद है चिन्हित एवं उपचारित क्षय रोगियों की संख्या, जो टीबी के मरीज हैं कितने चिन्हित हुए हैं और कितने उपचारित हो रहे हैं वो आपको संख्या में लिखना है। रोगियों की संख्या लिखनी है टोटल करके। उसके बाद उपचारित इलाज पूरा हुए रोगियों की संख्या, कितने लोगों का इलाज पूरा हो चुका है उतनी संख्या यहाँ पर लिखनी है। उस महीने में कितने लोगों का इलाज पूरा हो चुका है। उसके बाद उपचारित, उपचार प्राप्त कर रहे रोगियों की संख्या, कितने अभी ऑन ट्रीटमेंट है उनकी संख्या लिखनी है। उसके बाद उपचार छोड़कर गए रोगियों की संख्या, अगर उनमें से कोई उपचार छोड़ के गया है या ट्रीटमेंट छोड़ के बीच में गया है तो उसकी संख्या यहाँ पर आपको डालनी है। यहाँ पर आएगा आपका जो भी बजट का विवरण होता है वो यहाँ पर आएगा। ये बाद में लिखा जाता है। अगर आपके अनटाइम फंड खाते में बजट है और आपने कुछ काम कराया उस महीने में तो यहाँ पर आपको कैश बुक में से देख के लिखना है। इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट पेज पर। यहाँ पर है पूर्व बैठक में लिए गए निर्णय पर की गई कार्रवाई की अद्यतन स्थिति एवं गत बैठक की कार्यवृत्ति की पुष्टि। जो आपकी पूर्व बैठक में लिए गए निर्णय थे, जो मतलब आपने अप्रैल की बैठक में निर्णय लिया था, वो आपको यहाँ पर लिखना है। जैसे पूर्व बैठक में सभी सदस्यों द्वारा लिए गए निर्णयों एवं कार्यों को पूर्ण करने हेतु हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर को असंबद्ध धनराशि माह मई तक प्राप्त नहीं हुई है। मतलब अभी तक कोई धनराशि प्राप्त नहीं हुई थी, इसलिए हमने ऐसे लिखा है, जिसके विषय में समिति के सभी सदस्यों के सम्मुख चर्चा हुई है और पूर्व बैठक में लिए गए निर्णय हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर सामान को सुरक्षित रखरखाव हेतु लकड़ी की कैबिनेट की आवश्यकता थी, जो कि धनराशि उपलब्ध न होने के कारण पूर्ण नहीं हो पाई है। और अब लिखना है इसमें आपको गत बैठक, मतलब जो बैठक अभी आप कर रहे हैं उसमें आपको क्या कराना है, अपने एचडब्ल्यूसी की कोई भी आवश्यकता है तो आप उसको इसमें लिखेंगे। जैसे गत बैठक में एचडब्ल्यूसी के सामने पानी की निकासी एवं साफ सफाई एवं अवैध रास्ते को बंद कराने विषयक चर्चा की गई। तो इस बैठक की चर्चा ये थी, तो आपको इसमें यहाँ पर लिखना है। अब आ जाते हैं नीचे वाले पॉइंट पे। बैठक में चर्चा के महत्वपूर्ण बिंदु एजेंडा अनुसार निम्नलिखित रहे। मतलब आपने जो भी एजेंडा निर्धारित किए थे अब उनको यहाँ पर डिटेल्स में लिखना है। जैसे आपके यहाँ पर एचडब्ल्यूसी पर भौतिक उपलब्धियों पर चर्चा की गई, जो फर्स्ट एजेंडा था आपका वो यहाँ पर आ जाएगा। देखिए, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर की भौतिक उपलब्धियों पर चर्चा, ये वाला आपको यहाँ पर विस्तार से लिखना है। एचडब्ल्यूसी की भौतिक उपलब्धियों पर चर्चा जैसे OPD, NCD screening, referral, TB के मरीजों का फॉलोअप, गर्भवती एवं बच्चों का टीकाकरण प्रश्न नंबर 47 पर संख्या में अंकित है। और पूर्व बैठक में लिए गए निर्णयों की कार्रवाई करने हेतु एचडब्ल्यूसी असंबद्ध धनराशि प्राप्त न होने, प्राप्त होने पर की जाएगी। मतलब जो आपने पूर्व बैठक में निर्णय लिए थे उनकी कार्यवाही एचडब्ल्यूसी पर जब धनराशि प्राप्त हो जाएगी तब उस पर की जाएगी। नेक्स्ट है मासिक गतिविधियों जैसे मासिक धर्म स्वच्छता दिवस। जैसे अब हमने ये एजेंडा लिखा है मासिक धर्म स्वच्छता दिवस और दस्त नियंत्रण पखवाड़ा, ये सभी आपको एक पॉइंट में लिख देने हैं और यहाँ पर डिटेल्स में बताना है। मासिक धर्म, मासिक गतिविधियों जैसे मासिक धर्म स्वच्छता दिवस आयोजन, दस्त नियंत्रण पखवाड़ा और क्या बोलते हैं तंबाकू, जो आपका तंबाकू डे था वो सब आपको इस महीने मनाना है और कैसे मनाना है वो आपको इसमें लिखना है।
अब देखिए नेक्स्ट यहाँ पर सघन मिशन इंद्रधनुष के अंतर्गत छूटे हुए बच्चों के जीरो से पाँच वर्ष का संपूर्ण टीकाकरण एवं एक्सआर बच्चों के घरों में जाकर प्रेरित करने हेतु समिति के सदस्यों के सम्मुख चर्चा की गई। इस तरह से आपको पॉइंट बना के लिखने हैं। उसके बाद आपको प्रस्ताव पारित करना है। जैसे सभी।
सभी समिति के सदस्यों की सहमति से यह प्रस्तावित हुआ है कि एचडब्ल्यूसी के सामने पानी की निकासी एवं साफ सफाई रखने हेतु जिससे घास ना उगे और जल भराव ना हो, सीमेंटेड या पक्का रास्ता कराया जाना है और एचडब्ल्यूसी के अंतर्गत आने वाले
शॉर्टकट रास्ते जो कि एनक्वास की गाइडलाइन के अंतर्गत सही नहीं है, एसडब्ल्यूसी की टूटी दीवार को बंद कराने हेतु निर्णय लिया गया। इस तरह से आपको निर्णय दिखाया, दिखाना है। सभी सदस्यों की सहमति से ये निर्णय लिया जाएगा और आपको इस तरह से लिखना है। उसके बाद अनुमोदन लिखना है आपको। अनुमोदन में आपको अनुमानित लागत लिखनी है। जो भी काम आपको कराना है उसमें जितनी लागत आएगी वो आपको अनुमोदन में लिखना है। जैसे एसडब्ल्यूसी के अंतर्गत आने वाले शॉर्टकट रास्ते को बंद कराने तथा एसडब्ल्यूसी के सामने पानी के भराव एवं कच्चे जगह को सीमेंटेड पक्का कराने में आने वाली लागत एवं मजदूरी अनटाइंड फंड धनराशि से उपयोग किया जाएगा, जिसकी अनुमानित लागत एवं मजदूरी इतनी है। यहाँ पर आपको सिर्फ अनुमान करके लगाना है कि इतनी लागत इसमें आ जाएगी। अभी हमने इसमें इसलिए नहीं लिखा है क्योंकि जितनी लागत आएगी उसके अनुसार अनुमानित लागत हम इसमें लिख देंगे, जिसकी समस्त जिम्मेदारी समिति के सचिव CHO एवं प्रधान अध्यक्ष को दी जाती है। इसकी जिम्मेदारी आपको किसी एक व्यक्ति को दे देनी है।
जो कि
समिति के सदस्य निर्धारित करेंगे कि ये जिम्मा किसको दिया जाएगा और उतने ही पैसे आपको उनको देने हैं जितने में आपको सामान मंगाना है, या फिर कोई भी जिम्मेदारी है वो ANM को भी दी जा सकती है, CHO को भी दी जा सकती है। तो इस तरह से आपको मीटिंग लिखनी है। मीटिंग लिखने से पहले ही आपको मंथली रिपोर्ट फिल कर लेनी है हर महीने की, जैसे यहाँ पर हुई है वैसे ही आपको हर महीने की मंथली रिपोर्ट फिल करने, कर लेनी है। तो इस तरह से आपको अपनी मीटिंग लिखनी है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you.